मस्कार दोस्तों क्या आज की मुकाबले में हैं अपके लिए ioland कराने वाले हैं और कौन सेест बिलियर है जो आज के मुकाबले में आपको 3 विकित ले कर देगा और 50 विविए की बिनाएंगे आपका एक एक लाइक मेरे लिए काफी important होता है और जो भाई भी अभी तक नए हैं और जिन्होंने हमारा टेलिग्राम चैनल जोईन नहीं कर रखाओ वो हमारा टेलिग्राम चैनल जोईन कर लें लिंक आपको टेलिग्राम की वीडियो को डिस्किशन में मिल जाएए अब क्या होता है यहाँ पर आफ्टर टॉस अपडेट आपके लिए यहाँ पर मिलती ही मिलती है साथमी फिर गिवबवे भी आपके लिए यहाँ पर मिलता है उसके बाद बेस्ट कॉमिनेशन प्लस ग्रेंड लिग का वेस्ट कॉमिनेशन भी आपको हमारी टेलिग्राम चैनल पर ही मिलता है तो आप टेलिग्राम जोइन करना बद भूलिएगा लिंक आपको टेलिग्राम की वीडियो को डिस्किशन में मिल जाएगी तो चलिए बात करेंगे दोस्तों सबसे पहले हम वेन्यू के बारे में वेन्यू के बारे में चर्चा की जाए तो आप देखोगे डेरें सेमी नेशनल इस्टेडियम में मुकाबला खेला जाएगा जो कि सेंट लूसिया में है यहाँ पर टोटल अंतराश्किक बारे में बात करें 22 मुकाबले खेलेगा है पहले बल्ले बाज़ी करते ही 11 और सेकंड बल्ले बाज़ी करते ही 11 मतलब ज़्यादा फार्क नहीं पड़ता हो हस्त और सेकंड इनिंक्स में चुकि इस दिन में मुकाबल होने बाला है तो यहाँ पर डिव का कोई फैक्टरी नहीं रहेगा इसलिए स्पनर और पेस बोलर के लिए जो कुछ विकेट में है वो ही रहेगा मैं आपके लिए वो आगे चलके डिसक्राइब करूँगा आप देखोगे टोटल ही हाँ पर मुकाबले जो 22 मुकाबले है न उनमें 180 मतलब बैटिंग फ्रेंडली एबरेज 180 आ रहा है तो आप बिलकुल उम्मीद कर सकते हो कि आपके लिए बैटिंग फ्रेंडली विकेट मिल ले वाली है तो बैटिंग फ्रेंडली विकेट मिल ले वाली है तो बैस्टमेन पर थोड़ा सा ज्यादा फोकस करकर हम चल सकते हैं इस मुकाबले में आप बात करूँ यहां पर बात करें एक सो पचास और एक सो पचास से नीजे बना है साथ बार 150-169 चार बार 170-189 पांच बार और 190 एबब बना है 6 बार तो आप यहां पर देख रहे होगे 190 एबब भी 6 बार बना है दोनों ही टीमों की चुकि स्ट्रोंग बैटिंग है जियां दुख तो दोनों ही टीमों की स्ट्रोंग बैटिंग है और बॉलिंग भी दोनों ही टीमों की काफी ज्यादा स्ट्रोंग है तो संभपता आपके लिए एक फाइटिंग मैच और फाइटिंग स्पोर भी 190-170 के एप्रोक्सिमेट देखने को मिल सकता है अब हम बात करेंगे बेन्यू पर खेले गए रिसेंट मुकाबलों के बारे में रिसेंट मुकाबलों के बारे में बात करें तो सबसे पहले आप देखेगा बेस्ट इंडीज 180 एंगलेन ने 118 बना कर चेस किये थे पेस बॉलर को मिले थे यहाँ पर दो विकेट तो इस्पनर ने निकाले थे चार विकेट पहले मुकाबले में इस्पनर ने नोमिनेट किय फिर अगला मुकाबला देखो के बेस्ट इंडीज 218 तो अफगानिस्तान मात्र 214 ही बना पाई थी पेस बॉलर का डोमिनिशन देखने को बिला जहां दोफतो मैं पेस लिख देता हूं यहाँ पर पेस बॉलर को डोमिनिशन देखने को मिला इस्पनर को मिले मात्र चार वि फिर आप देखोगी स्कॉडलेंड 180 और उस्टेलियान उसी चेस कलिया था यहाँ पर आपके लिए इस्पिनर का डॉमिनेशन देखने को मिला पांच मिकेट इस्पिनर को और पेस बॉलर को मात्र मिले तीन विकेट तो कुल मिलाकर चार मुकाबलों में से दो मुकाबले ऐसी जिनमें के दोस्तों इस्पिनर को बेनिफिट हुआ है और दो मुकाबले ऐसी है जिनमें पेस बॉलर को बेनिफिट हुआ है कुल मिलाकर दोस्तों हम एक बैटिंग 25 मुकाबल हों में देखोगे 12-12 दॉनों जीते हैं मन्तब यहाँ पर आपको लिए कांटे की टक्कर देखने को मिली है और आज के मुकाबले में भी मैं उम्मीद करता हूँ आपको कांटे की टक्कर देखने को मिलेगी लास्ट मुकाबल होगे 191 बनाया थे मतलब इंग्लेंड के खिलाब जो एक कहावत है ना कि इस्पनर हाभी होते हुए नजर आती हैं वो कोई गलत कहावत नहीं है वो बिल्कुल सही कहावत है यहाँ पर आप देखोगे दौनों इस्पनर ने मिलाकर साथ विकेट निकाले फिर जौनी बैरिस्टो लास्ट मुकाब साउथ अफ्रिकान यहाँ पर आप देखोगे रिजा एंडेक्स फिर स्कूर किया मतलब रिजा एंडेक्स को थोड़ी सी पसंद आती है है निक क्लास इन उननीस रन प्रिश्टानेश्ट पंद्रा रन तबरे समसी और कंगी सुरा बाड़ा समसी को तो सायद आप आज के मु को नजर आ सकता है फिर आप देखोगे यहाँ पर जॉस बटलन उन्तीस रन मोय नली 28 रन एक विकेट जॉनी वेरेस्टू तीस रन और लियाम लिंगस्टन अठारा रन और क्रिस जॉड़न को एक विकेट मिला था तो जॉनी वेरेस्टू रिजा हैंडिक्स तबरे समसी यह के तीनों टॉप प्लियर हैं जिने आप अपने टीप में आज की मुकाबले में रख सकते हो जी यहां दोस्तों और विकेट के अपॉर्डिंग केसी रखना है केसी नहीं रखना वो तो आपके लिए में टेलिग्राम पर अपडेट करी दूँगा तो आपको टेंशन लेने क करकर आपके लिए राजबंदुत्री कोट डालना है जैसी आप कोट डालोगे हमारी दरफ से आपके लिए 250 रुपे का कैस बोनस मिल जाएगा उसके बाद आपको 100% GST रिवेट दे जाएगी और दोस्तों आप देखो यहां पर लुएस्ट एंट्रिफिस है इससे कम एंट् लाश्ट प्रमेंस के बारे में फिलिप साल्ट फिलिप साल्ट लाश्ट मुकाबले में 87 रने की पारी इन्होंने खेली ना बड़ी आउट्स्टेंडिंग पारी थी जिया दोस्तों बड़ी जबर्चस्ट पारी थी आप देखो के 87 एक ही पारी आई है जब टूनमेंट और पारी आई है आक्रमक खेलते हैं और ग्रेंड लिग में उर्क रिस्क जरूर इन पर हो जाएगी वाइस के प्रोस मन्त पेलिए यहां पर 24 और 42 मतलब 3-4 पारी यहनी की अच्छी आई है जॉस्पर्लर को आप ट्राई कर सकते हो जॉस्पर्लर का यदि हैट-to-head देखो कि आप 32 कैब्रेज है और बेनु पर लाश्ट मुकाब्रेज ने कैसी बेनु पर हुआ था 25 रह ने नो ने किये थे बेनु पर एक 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 दो 2-2 मुकाब्ले हैं तो बेनु छोड़ दीजिएगा आप हेट-to-head देखिएगा 15 मुकाब्लों में 419 है और 32 कैब्रेज है उसके बाद दोस्तों जोनी बेरेज तो जोनी जोनी यहास पापा यह लगातार स्कूर कर रहा है लाश्ट को दोनों मुकाब्लों से 48, 31, 8 और 7 यद दोस्तों बेनु पर 2 मुकाब्ले हैं 116 रण हैं 58 कैब्रेज है बिल्कुल इंपूडेंट प्लेयर है नोट कलीजी का जोनी वेरेस्टो को उसके बाद आप देखोगे हैरी ब्रुक अब हैरी ब्रुक का जो बेटेंग ओडर है वो थोड़ा ऊपर नीचे चल रहा है और हैट टो हैट देखोगे तो इन्होंने मुकाब्ले नहीं खेले हैं लेकिन इनका बैटे मॉड रहता है ना तब तो हम इन्हें ट्राइब करकर चल सकते हैं उसके बाद मुईनली 13 रन एक विकेट फिर यहां पर 16 रन 25 रन एक विकेट लास्ट मुकाब्ले में बल्ले बाजी नहीं आए थी लास्ट मुकाब्ले में तीनों नहीं ही टार्गेट केस कर दिया था मुईनली इंपूडेंट प्लियर हो सकते हैं क्योंकि एक गैंद बाजी प्लस बल्ले बाजी दोनों ही करकर देने बाले हैं हैट्ट्वेर दस मुकाब्लों 22 कैबरेंज हो और 9 विकेट हैं लेकिन गैंध बाजी से हर वार इंवनीं के अले, ना यहां दूस्तों, बल्ले बाजी से बले ही कुछ ना किया हो गैंध बाजी से हर वार विकेट निकाली है। तो बल्लेबाजी का तो मैं इने सजेशन नहीं दूँगा बल्लेबाज के तो नहीं ले रहे का लेकिन दोस्तो एज बॉलर यह दि आप अल राउंडर आप ग्रेल लिग में ट्राइक करना चाहते हो तो कर सकते हो हेड टु हेड इनके हैं दोस्तो ग्यारा के अबरेज हो और विकेट नहीं निकाला है बेन पर लाश्ट मुकाबला खिलाता तो एक विकेट इनहीं मिला था उसके बाद सेम करन कुछ खास प्रोमेंस नहीं है ड्रॉप करकर चल सकते हो जोर फा आर्चर बिल्कुल डेफनेली आ मुकाबलों में दो विकेट इनके हैं बिल्कुल इंपोडेंट पिलियर है जो फरा आर्चर बिल्कुल डेफनेली आप इने ट्राइ करकर चल सकते हो आदल रसीद यहां पर एक विकेट फिर जीरो विकेट चार विकेट और एक विकेट पिलियर इंपोडेंट है लेकिन ग्र बॉलर है मैं उनके तुलना में कुछ भी नहीं हो लेकिन जो मैं एनलाइस है न मेरा तो डेथ होवर में ने गेंद बाजी करना नहीं आदे डेथ होवर में भी आप यदि स्वाट गेंद फेंकोगे ना तो रन खाओगे ही खाओगे वहाँ पर योरकर आपके लिए जो अच्छा हत्यार है उसका प्रियोग नहीं करोगे भले आपके पास पेस हो डेड़ सो की स्पीड पर आप गेंद डाल दियो लेकिन बल्लेबाज को बीट नहीं कर पाओगे बल्ल टीन बिलकुल इंपोडेंट है चार चार प्लियर तो यह मस्तिक हैं इनकी तरब से अब दोस्तों इनके ओप्सन में कौन-कौन आता है एक हैरी गुरुक आपके लिए अच्छा ओप्सन हो जाती है हैरी गुरुक को ट्राइ कर सकते हो हैरी गुरुक के बाद दोस्तों आप म जोफरा आचारे बिल्कुल कंफर्म पिलियार है जिने आप ट्राइ करकर चल सकते हो तो चलिए अब हम बात करेंगे दोस्तों यहां पर साउथ अफरिका के बारें बात करें रिजा हैंड्रिक्स हैंड्रिक्स ने हैट्वेर दोना ही मुकाबला हम लास्ट के महुत अच्छा प स्मभता इने ड्रॉप करकर चल सकता हूँ जियर दोस्तों ड्रॉप कर चला चा सकता है एक मुकाबले में अक्ति यॉसके बाद आप देखो कंटनि को लास्ट मुकाबले में हमारे कप्टन थे जब किसी ने इने केप्टन negative हम और दोस्तों वं वसकार मम चीपन का जी ते जै तर रन और फिर दोस्तो लगातार फेलुवर आये थे लेकिन आप बेटिंग पेरडाइज पर आ गए हैं तो इसको तो करकर यह देने वाले हैं यह दोस्तो एडन मारक राम गयंद बाजी प्लस बले बाजी लास्ट मुकाबले में 46 रन जीरो विकेट फिर आप देखोगे 15 रन एक विकेट चार रन जीरो मतलब तब थोड़ी ही अच्छी विकेट पर आये न तो इनका स्कोर बनना चालू हो गया हाला कि IPL से ही ए आउट ओ क्याप्तेंसी के लिए यह दो खिटो क्याप्तेंसी और 22 क्याप्तेंसी के लिए वे बहुत अच्छी जोई से हो जाएगगी उसके बाद डैवुड मिलार समभटा इस नमबार पर तो वल्ले बाजी नहीं करेंगे डेविड मिलार बल्ले बाजी करने के लिए नीचे आएंगे इंदा से नीचे भी आपके लिए डेविड मिलार बल्ले बाजी करते हुए नेज़ा आ सकते हैं हाला कि जो फॉर्म दिखना चाहिए था वो नहीं देखा है यदि 2969 के इनकी एनिक्स निकाल दी जाए तो प्रफम सामने वाले टीम मैच हार जाएगे जियां दुखतों जिस हिसाब से हिटिंग करते हैं और जिस हिसाब से खिलते हैं तो इनको लेना बेला इंपूडेंट बनता है है तो पांच मुकाबले हैं एक सो बतीशरा ने 26 के आबरेज है काफी इंपूडेंट मिला रहे हैं तिस्ट सब्सको ट्राइ किया जा सकता है अब मेक्ट्रो यांसन का देखोगे वैसे तो यह बहुत अच्छी प्लेयर है और आल राउंडर के दोस्तों रॉल प्ले करते हैं लेकिन आप देखोगे लाश्ट के एक डो तीन तीन मुकाबलें से इनको बिकेट नहीं मिले हैं लेकिन या पर में भी गैंदबाजी कर करेंगे और साथ में आपके लिए मिडल आपर में भी गैंदबाजी करेंगे चार मुकाबल में मात्र तीन विकेट हैं क्योंकि इंग्लेंड की प्लियर, पेस बॉलर के लिए अच्छा केलते हैं, तबरेज समसी आज की मुकाबले में आपके लिए ट्रंप कार्ड की रॉल प्लिए कर सकता है, यहां पर आप देखोगी, तो एक बिकेट, चार बिकेट, जीरो, एक, और एक, लाश्ट मुकाबले में हलाकि, युएसे खिलाब इनकी ठुकाई जरूर हुई थी, लेकिन हेट टो हेट आप देखोगी, बारा मुकाबलों में 16 वेकित हैं, तबरेज समसी को ट्राइ किया जा सकता है, तो चलिए, अब हम बात करेंगे दुफ्तों यहां पर, आपके लिए इंकी तरफ से इंपोडेंट प के लिए रहे हैं, जिन्हें बिल्कुल ट्राइ करना ही करना है, आप ऑप्सन के तोर पर जो दोस्तों आपके लिए डिफ्रेंट पिक होगा, एक रिजा हेंडिक्स हो जाते हैं, इने ट्राइ कर सकते हो, तबरेज समसी हो जाते हैं, इने ट्राइ कर सकते हैं, यह दोस्तों हम लगपिक रहने बाले हैं तो में आपके लिए ऊप करेंगे जो हमारे क्याप्टन 22 के से चोईस और रिसकी चोईस होने बाले उनी के बारे में, तो सबसे पहले आप safe choice देखिएगा, तो quantum decock है, जौस बडलर है और जौनी वेरिस, जो ए मेरी तरप से दुफतो safe choice है, भही याद इलिस की choice के बारे में चर्चा करें, तो flip salt भरोसा नहीं है, क्योंकि पहले ही बॉल से आकर बलना चलाते हैं, handy class हैं, इनका भरोसा नहीं है दोश्तो, add on markgram, हला कि ये भरोसी मंद पलियर है, लेकिन इनका form नहीं है, इन में से आप captaincy, vice captaincy, दे सकते हो, आपके लिए option दे रहा हूँ, यदि आपके लिए confirm captain, vice captain चाहिए, तो आप हमारा टेलीराम चैनल जोइन कर लिए जीका, लिंक आपको टेलीराम क पर हमने trust दिखाया है, इनकी जगे यदि आप दोस्तों यहाँ पर तबरिद समसी को लेना चाहते हो ना, तो ले सकते हो, क्योंकि बिकेट में ज़्यादा कुछ नहीं है, इसलिए मैंने तबरिद समसी को try नहीं किया, एडन मारक राम है, और दोस्तो, मोहिनली को try किया है, फिर नौरजें, कंगीस रबाड़ा और जोफरा आर्चर, यह हमारी टीम है अभी के स्थिती में, और जो फानल टीम आएक है, उसके बारे में अबडेट आपके लिए टेलीग्राम पर मिली ही जाएगा, तो आप टेलीग्राम जोइन करना मत बूलिएगा, लिंक आपको टे जय हम, जय भारत